हाट एटाइक में पेन होती है बैठे बैठे पेन होती है अच्छा एंजाइना में कब होता है चलने से पेन होता है रुकने से पेन ठीक हो जाती जब 70-80 ब्लॉकेज हो 70 एक आदमी बोलता है मुझे दौड़ने में दिक्कत है तो कितनी ब्लॉकेज बोलू more than 70 एक बोलता है ब्लॉकेज इस एकल टू अच्छा हाट एटैक धीरे धीरे होता है और सड़ने हो जाता है मुझे अभी था जाता है हुए सड़न्ली फाटने मिले पहले मिला पांच बाद कदम हो गया हाट एटेक हो गई यह जाता आपको याद है अब देखिये एक बाद अच्छ एक आद बि हमें तो बिल्यूंता है, जूपो सबीख को सब्सक्राइब हो, अच्छा उसको कितने सा लगेगा भी हाट अटेक करने, 60 है, 100 है, 40 परसेंट बाकी है, 20 येर्स बाकी है, पता चला, 20 मिनिट बाद हाट अटेक होगी, कैसे हो जाए गाट अटेक, आपको यह दे एक पर दा आपने बताया थामने ब्लॉकेज के उपर एक मेंब्रेन होता है, वो मेंब्रेन बॉस्ट कर जाता है, this is what a heart attack is, देखें आपको समझा आता है कि नहीं, यह 20% ब्लॉकेज दिख रहा है, यह 40% ब्लॉकेज के उपर, और जैसे ही मेंब्रेन बॉस्ट करेगा, क्या होगा, यहां से केमिकल यहां आएगी, और यहां पे खून जा रहा है, इस खून में क्या होगा, ब्लॉड केमिकल मिलेगा, और केमिकल मिलते ही ब्लॉकेज हो जाएगे 100%, this is called a heart attack, 100% ब्लॉकेज, कितने दिर में बना, पांच मिनिट में, जीरो से असी आने लगा था, 40 साल, और असी से सौ आने में, फाइज मिनिट, टू मिनिट, अब एक बार बदाएए, हाट अटेक को रोकना कैसे है, आपका दिमाग क्या बोल सकता है, मैं आपको समझाता हूँ, एक एक्जामपल सोच लीजे, एक नोट का गड़ी है, नोट का गड़ी समझते हैं, नोट के गड़ी में रवर्बेंड लगाए है, मैं हर दिन उसमें नोट गुसाए जा रहा हूँ, और जब रवर्बेंड टाइट हो गई, तो आपको मैंने पूछा, क्या करूं कि रवर्बेंड ना फट जाए, तो आप क्या जवाब देंगे, नोट गुसाओ मत, आप ये पूछेंगे सार, अभी तक रवर्बेंड फट गया, क्या मैं बोलने, अभी तक नहीं फटी है, आ इक दम नहीं है, यही बात मैं हाट के पेशिंट को समझाता हूँ, मैं बोलता, देखो, अभी जहां तक चले गए चले गए, अब आप ब्लॉकेज को बढ़ाओ गे, तो एक ना एक दिन हाट इटेक होगा, कब होगा हम नहीं जानते हैं, पर कभी ना कभी हो सकता है, आज 80 ह मालूमने नबे में पर्दा फट जाए, यह पर्दा कब फटेगा हमको नहीं मालूमे, हर आदiful का परदा अलग अलग है, हर आदमी की मेम्दा अलग-अलग स्ट्रेंथ कीह है, अब कब फटेगा नहीं मालूम पर, एक बात पका मालूम है कि आज से नोड घुसाना बंद कर तो फटने के चांस कम हो जाएगा और कुछ नोट निकालना चालो कर दिया तो आपको क्या लगता है लॉजिकल बात हो रही है कि नहीं वो जो कारण है ब्लॉकेज का उसको अटाओ और बॉडी में सप्लाई फैट का बंद करो अब हार्ट अटैक का चांस से इस अल्मोस्ट निल और यही बात में हार्ट के पेशेंट को समझाता हूँ आपको क्या लगता है सही हुआ कि नहीं हुआ कॉमन सेंस के बात यही बोलता है कि नहीं ब्लॉकेज का कारण को अटाओ और खतम करो बात तो यह है हार्ट अटैक रोकने का उपाईज मैंने देखा है बहुत सारे पेशेंट यह करते नहीं है करना पिना गलत खाते रहते हैं दवाई यह भाई यह खाते हैं कार्डियोलोजिस्स अपूंच भी ले लेते कि कि दॉक्टर साब मैं आप से दवाई ले रहा हूं तो आपके अंडर में हो गया ना डॉक्टर बोलता है मेरे अंडर में हो, बोलता है डॉक्टर साब कभी हार्ट इटाइक हो जाए तो आप कहां मिलोगे, मैं अभी ब्लॉकेज बढ़ा रहा हूँ, आप सिर्फ हमको बताओ हार्ट इटाइक के बखत आप, अचा काडियोलोजी भी बड़ा खूस रहता है, बोल पहले करने का पुछ जरॉत, आपको क्या लगता है, सही बात हो रहा है, अरे हार्ट इटाइक के पहले ही रोक लो ना, क्या हार्ट इटाइक, और मैंने देखे आजकल ऐसा ही कुछ हो रहा है, एनिवे, आई डॉन्ट वांट आट, अचा एक बढ़ बताईए, ये जो पेश क्या लगता है, हाया ना, बोलो क्या बात करेंगे, उनके पास दो प्लाइन है, एक है बाइपास सienst strict, और एक है अंगुो प्लास्टी, अचा इतनी कॉमन सी बात है, ब्लोकेज का कारण को रोको, वो इसको नहीं बताके बाइपास अंगूप्लास्टी क्यों बोल रहे हैं, आगे पहले कॉमन बाद बताओ, फिर तो बाइपस अंजियरी अंजियो प्लास्टिक बाद करते हैं, वो लोग चाहते नहीं है, यह सब ज्यादा, वो बोलते हैं हमारी बाइपस की काम अच्छे, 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 वो लोग कैसे ले जाते होंगे आपको उस तरफ, मैं आ दरद हो जाती है, फिर मैं रूब जाता हूं, दरद ठीक हो जाते है, कितनी ब्लॉके जाए? क्या करता जब भी स्पीड लेने का काम होता है मैं धीरे दिरी जाओ काूए अप चोड़ जाने दो जब दादर चड़ना होता है तो दिरे से चड़ दो कशड़ना होता है पर धीरे-जीर पता जब मैं स्पीड लेता हूं तो यहां पे च्छाती में दर्द हो जाता है फिर रुकता हूं ठीक हो जाता है अच्छा उनको कुछ आइडिया लग जाएगा वो एसीजी करके देखते हैं इसमें कुछ नहीं आता है पेशिंट बोलता है सर एसीजी में नहीं आएगा आप चला क क्या किरूं बतरुह किरो मैं हॉस्पिटल का नाम लिख के देता इसमें चले जाओ और एक काडियो लजिजी का नाम लिख अच्छे इसका भी कुछ पाइदा है ना अच्छ आप आप कहां चले गए नेक्स दे पेशेंट पहुंच गया हाट के हांस्पिटल में कार्डियोलोजिस को बता दिया कि मैं स्पीड लेता हूं मेरे को चाहती में दरद होता है कार्डियोलोजिस को कुछ समझ आ गया क्या उन पiczcie बोलता है ने पटार ने बहुट फिए नहीं सकता है अरे मैं कभी कोई गलत काम की अढ़ी सिगरेट तो बहुत लोग पीते हैं ऑर चर्भी उर्वी जो बहुत लोग फाते मैं तो थोड़ी बहुत ही कहता हूं तो पीशेट क्या सोझता है कि कुछ निकलेगा तो नहीं दॉक्टर ठीक ही बोल रहा है कुछ मिले गई नहीं पेशिएंट बोलता सर कोई उपाई है पता चल जाए ब्लॉकेज कितना है काडियोलोगिज बोलता है बोलता है अंजियोग्राफी कर लेते हैं आपको देख लेते हैं या अचा पेशिएंट मान जाएगा नहीं मान जाएगा पेशिएंट बोलता सर कोई भी टेस्टो मैं तयार हूँ आप बोलो क्या क्या कराना है बोलते हैं आपको अड्मिट करके आपके अंदर एक तार गुसाएंगे और उसमें जान भी जाने की चांस है अच्य पेशिंट फिर भी नहीं चाहता है विदा मिनातार गुसाए कुछ कर ली जाना आप पता करना है भ्लॉकेज कर लीजा अब कार्डियूराजिश बोलता है आजियो गुराफी बिना कैश नहीं पता चलेगा अच्छा एंजियोग्राफी हो जाएगा नहीं हो जाएगा एंजियोग्राफी हो जाता है पेशन बोलता है चलो एक बर करा लेते हैं फिर घर जाके सोचेंगे ब्लॉकेज मिल तो जाए देखे तुसे ही कितना है फिर जाके घर में अच्छा प्लाइन कर लेता है क्या प्लाइ साज चालो कर दूँगा एक्टम प्लायन करके जाता है कि कल खाली रिपॉर्ट लेकर घर जाना आब अचा रिपोर्ट में कुछ निमिलेगा अचा रिपोर्ट में कितनी ब्लॉपपयות मिलेगी 7088 normelnay ऑच जब 80 ब्लॉपफय मोगने और वो बोलते हैं, you are very lucky, patient बोलते हैं, lucky मतलब कुछ भी नहीं मिल आपको, बोला lucky इसलिए कि आप ठीक ताइम में यहां तक पहुच गए, थोड़ा सा लेट आते हैं, तो कुछ भी हो सकता था, patient बोलते हैं, इसका मतलब कुछ serious बात है, बोला आप बचे कैसे में को समझ नहीं आ बोलते हैं, you are very lucky, अभी तक बच गए आप, अब आपका बचने का चांस, बहुत कम है, patient बोलते हैं, पर हुआ क्या है, 80% अलड़ी, finished, बस थोड़ा सा ही है, you are carrying an atom bomb, अचा patient बोलते हैं, एक काम कीजिए, आप रिपोर्ट मुझे दे दीजिए, मैं घर चाओंगा, बोलते है घर आप पहुंचेंगे कैसे, उसके पहले हाट अटाइक हो जाएगे, अचा आपको क्या लगता है, डॉक्टर को मालूम है क्या हाट अटाइक कल होगा, आज होगा, उसको तो यह भी नहीं मालूम, 70 है, 80 है, या 90 है, क्यों ऐसा बोला जा रहा है, to create a fear, और fear से क्या होगा, फिर operation के लिए immediately, बहुत सारे लोगों को इता बोलने का जरूरती नहीं हो, तो immediate तैयारी हो जाता है, heart का सुनते है, उसके मन में ऐसे ही डर रहता है, उसको जाए डरा नहीं का, पर कभी कभी patient बोलता है, सारे एक बाद बताईए, blockist तो कल भी था, blockist तो, आज भी है, कल तक तो मैं सारा ही काम कर रहाता है, यह pain तो मेरे को बड़े दिनों से है, मैं अब तो पता चलाओ, तो आप एक काम करिए, मेरे को आप डिस्चार्ज कर जीजिए, मैं घर जा के फिर सोचूँगा, बोला नहीं, आप एक काम कीजेगा, आप करवड भी लेंगे ना तो पूछ ल आप बोलो, मैं बचाने की कोसिस करूँ और जाने दू, अचा आंसर क्या होगा, वाइप क्या बोलेगी, कि जिन्दकी भर इन्होंने मेरे लिए कि आज मेरे को चांस मिला, आज तो मैं ऑपरेशन, वाइप बोलती है, कोई चीज का भी कोई भी कंजूसी हमें नहीं करना, इ नहीं सुना, इक खोलेस्टरॉल के बज़े से ब्लॉकेज होता है, इनका खोलेस्टरॉल हाई है, तो क्या करूं कि एक खोलेस्टरॉल कम हो जाए, खाने पिने में क्या-क्या चेंज लाना चाहिए, अचा, काडियोलोजिस मान जाएंगे इसे बात्स में, वो बोलेंगे, य इस डाइंगे, और टॉकिं अल दिस रभिश, अचा, तब तक और और जितने परिवार वाले बोले, नहीं नहीं, ऑपरेशन होना ही चाहिए, मेरे एक पेशेंट ते बोले, डॉक्र साब, मेरे साथ पूरा ऐसे ही वा, मैं तो खाली एक टेस्ट कराने गया था, और उसके ब मैंने लिख के भी दे दिया, फिर भी हो जाने नहीं दिया, फिर मैंने last बोला, मैंने बोला, देखो, मैं खरने तयार हूं, पर परिख से नहीं है, आप प्री का कोई ट्रीटमेंट हो तो करवा डालो, तब इनो ने बोला, कोई प्रब्लम नहीं, आप घर चले जाओ, पिर म एक बाट, मैंने बोला, देखे, मुझे प्रोपर्टी बेच के आना होगा, दो महीना लगेगा, फिर मुझे दो महीना उने टाइम दे दिया, आप कोई प्रब्लम नहीं है, दो महीने बाद यह उपरेशन होगा, आपको समझा रहा है, अपको समझा रहा है, बोपरेशन कम आप देखो क्या चाते हो, आप अगर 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 अपको बदलो गे तो अपरेशन रोख सकती है, आप नहीं बदलना चाते हो, तो मैं अपरेशन कर दूँ, उसके बाद जा के बदलने का कोसिस करो, but the hospitals don't give chance, उनको मालूम है, ये एक मौका है, अपरेशन कर लेते हैं, बट उसके बाद भी उनको यही करना पड़ेगा, लाइफस्टाइल चेंज तो पेशिंट को फिर भी करना पड़ेगा, मैं जानता हूँ हाट के पेशिंट को मैं तीन चीज देखते दिखाऊं, एक तो दवाईया है, एक बाईपास हो रहें, एक अंजियोप्लास्टी, यह द मैं एक जाएक दूवाई ऐसी है, जो दवाई देते यह दर्वत कम हो सकती है, कौन सी दवाई है? वो भी sorbitrate का भाई है तो यह जितने भी sorbitrate है उनका नाम मैं आपको दिखा सकता हूँ these are all kinds of sorbitrate and all यह सब दवाई हम लोग दे देते हैं sorbitrate, ismo, isodil, monotrate, nitrofix, angicid, imdur, angicor, vasotrate, monotrate, sorbitrate, monosorbitrate, nitropanteen, vasoprene, monospreen इस तरह की दवाईयां हम हार्ट के patients को दे देते हैं anyway, दवाईयां बहुत सारे तरह के मिलती है एक होता है हार्ट की oxygen की जरुवत को कम कर देता है इसको बुलते हैं beta blocker, calcium channel blocker, फिर ace inhibitor ऐसे करके बहुत सारी गोलियां हम लोग हार्ट के patients को दे सकते हैं I'm not going to go into that detail कुछ बलड पतला करने का दवाई भी देते हैं आपने देखा है नाम, ecospreen, colspreen, asa, delspreen, dispreen, clopicle, clopilate, clopivas, seruven, clavix, clotrel, plajary, stromex, deplat इस तरह की गोलियां हम लोग देते हैं बलड को पतला करने के लिए पर ये गोलियां देने से भी patient ठीक नहीं होता है तो इसके लिए मैं चाहता हूँ वो lifestyle change करें अपनी blockage को कम करें कि उनको देने की जरुवत पड़े ही नहीं अच्छा ये गोलियां इतनी खाए कि इसके side effects होती है क्या अगर side effect होती है constipation तो constipation क्या और गोली दूँगा और acidity हो जाए तो acidity की गोली दूँगा और नीद ना आए तो नीद की गोली दूँगा अच्छा बता है ये बीमारी ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है I am not keen मैं जानता हूँ दबाई आज जरुवत है पर कल दबाई की जरुवत ना हो इसका बंदवस करना बहुत जरूरी है इसके पाद चलते हैं कि अंजग्राफी किया चीज़ है hospital में जाते हैं अंजग्राफी करते है और ये अंजग्राफी मुझे पसंद क्यो नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ इस प्रप्लम जाए अंग्योग्राफिय। एक थार आपके पूरे बोडी को स्क्रैच करके हाट तक लेकर जाना है। यह थार यह से जो घुसे की वान मीटर वायर इस इंजर्ट इंट इंट एले टिले टिले रिच जाए नहीं किया। अब गुसाद हो ये अंदर जाती जाएगी और अगर अटक गई तो वापस खीच के फिर से ट्राई करना होगा मतलब वो अंदर स्क्रैच करेगा ही करेगा पूरे बॉड़ी को स्क्रैच करती है और लिखवा लेते हैं कि अगर हाट अटक हो गया तो मेरी कोई जम्मेवारी नहीं है और ये पूरे बॉड़ी को ये पंक्चर भी कर सकता है मैंने ऐसे ऐसे पेशिंट देखे हैं कि एंजियोग्राफी के बखती डित होगी अगराफी में पेर को काटना पड़ा अल्टीमेटली क्योंकि पेर की ट्यूप को डेमेज कर दिया तो अगराफी मैं नहीं चाहता हूँ और उसके बाद क्या होगा इन अक्यूरेसी अबॉड दा और उसके बाद प्रेशर फंद गाडियोग्राफी मेरे को अबरजन्सी हो गया बट अबरजन्सी प्रिसिपिटेट कराया जा सकता है अन्यवे यह एंजियोप्लास्टी जो है यह दो अपरेशन दो चीज़ों लोग करते हैं एक एंजियोप्लास्टी एक बैट पसज़री मैं एंजियोप्लास्टी दो मुनीट आपको समझाना चाहता हूँ वट इस अन्यवप्लास्टी एक स्टेंट लगाते हैं सुना अपने नाम एक रिंग लगा देते हैं हाट में वट इस दिस पिछले बीस साल में जो अंजियोप्लास्टी है यह बार बार फैल किया और बार इसको सक्सिस बताया गया पहले आई थी बिलूनिंग बिलून अंजियोप्लास्टी उसके बाद बहुत सारे तरह के अंजियोप्लास्टी आई और इनरी स्टेंट आई फिर गोल्ड स्टेंट आई फिर रोटा बलेडर आया रेडियो अक्टिव स्टेंट आई लेजर अंजियोप्लास्टी आई आज कल चल रहा है ड्रग कोटेड स्टेंट पर ये सारे के सारे फेल हुए हैं क्यों फेल हुए एक बार समझाना चाहता हूँ देखे ये बिलूनिंग क्या चीज़ है याद है आपको एंजियोग्राफिक के बगर तार अंदर घुसाई थी वो कहां तक गई थी हाट तक यहां तक तार आई थी इस सार के ओपर ये बिलून रोता है इस सार को थोड़ा सा धका मारते हैं कभी कभी काडियोलोजी सार को अंदर रखके बाहर आ जाते है आके बोलते हैं देखो तार अंदर है बोलो तबी खोल दू आप बोलते हैं चलो खोल दो कितने लगेंगे, दो लाँ लगेंगे, दो लाँ दे दिया. अब ये तार को ये लोग धका देते हैं फोड़ा और. तो तार की ये जो बैलूने, ये बीचो बीच आ जाती ही ब्लॉकेज में. अभी इस बैलून में पानी डालना होता है. यह बैलून ऐसा होता है इसमें पानी डालते है बैलून फुल जाती है अचा पानी कैसे डालेंगे आपने होली में बैलून फुलाया है सिरींज से सिरेंज में पानी ले लो सिरिंज को दबादो तो बेलून के अंदर बानी गुष जाए तो ब हार से सिरेंज से पानी डालेंगे तो बेलून क्या होगा Willow जैसे ही ब्लॉकेज खाँ गई, साइड में दब जाएगा, उपर कंप्रेस्ट हो जाएगी, नीचे कंप्रेस्ट हो जाएगी, अच्छे ये बैलून को जब पानी निकाल लेंगे तो क्या होगा, बैलून को वहाँ पे दो चार सेकेंड से जादा नहीं रख सकते हैं, बैलून तो बैलून में पानी डाला और से बापस पानी खिंच लिया, जैसे ही पानी खिंचा बैलून बापस चिपग गई, तार को पकड़ के बाहर निकाल लिया, अच्छे ब्लॉकेज बापस आजाएगी, नहीं आजाएगी इसके बार, क्या लगता आपको, इस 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 एलास्ट बैलून प काम की नहीं है, पहले क्लेम किया था बैलून एक बार ख़एग एग जिंदगी बार चलेगी फिर बाब बादा पान पाम प काान चलेगी इसके बार, क्या हुआ है, फिर बैलून निकाल लेंगे तो ब्लॉकेज बापस आएगी तो यहांप एप एक स्प्रिंग लगा देते हैं, ये spring क्या काम करेगा? blockage को आने से? रोग देगा, आपको समझा रहा है spring का मतलब क्या है? अगर spring डाला गया इसका मतलब क्या है? कि blockage बापस आ रही थी, थी, इसका मतलब पहले वाला जो claim था वो गलत था कि ballooning करा लो ठीक रहा इसके बाद ये जो stent लगी stent का एक major problem है कि इसके अंदर से blood जाएगी और foreign body के अंदर blockage बहुत जल्दी होती है ये देखा गया, ये stent में 6 मेना एक साल में सारे block आ जाती बापस और ये जब बापस आने लगी तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला आपने देखा है, चांदी के गहने में सोने की कोटिंग चड़ाते है तो वो स्प्रिंग के ऊपर कोटिंग चड़ा देते है और वो कोटिंग चड़ा के लगा दिया पर इसके बाद भी ये foreign body ही रही इसमें वही कब ही result आया है अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a re-blockage इसके बाद है bypass surgery एक बहुत बड़ी surgery होती है देखे बाइपस surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ इक बहुत बड़ा surgery है एक पूरे चेस्ट को काटो और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा इसमें आड़ी से कटेगी आड़ी समझते हैं आपने मार्बल फिटिंग के बखत एक देखा है गोल चक्का लेके घुनते है ऐसा एक लगा के इसको अंदर से जैक करके इसे कोलेगा अंदर में हाट को रोक के उसमें उपरेशन होगी और हाट को रोकेंगे तो एक मशीन से पूरे बॉड़ी को ब्लड जाएगा इसको बोलते हाट लंग मशीन उसमें कुछ ब्लड डालके उससे चलाना होगा और इस ताइम अपरेशन है तो टेक प्लेस बट इस अपरेशन इस वेरी कम्प्लिकेटेट तो यह ब्लॉकेज के जएके नई ट्यूब लग गई तो क्या हो गया बाइपास हो गया पर यह नई ट्यूब में फिर कभी ब्लॉकेज आएगा कि नहीं आपको क्या लगता है यह नई ट्यूब में फिर से ब्लॉकेज आती है अच्छा आप तो 40 साल बाद ही आएगी ना पिछले बार कितने साल लगी थी आपको याद है देखिए एक वाई का जवाब सोच के देखिए ओरिजिनल ट्यूब में कितने साल में ब्लॉकेज होई थी 20 से 40 साल तो कितनी स्पीड रही 2 से 4 परसेंट 6 पर और एंजियो प्लास्टी के बाद अगर 2 साल में बापस री ब्लॉकेज होती है तो कितने साल हो गई 40 परसेंट पर और बाइपास के बाद अगर 5 साल में री ब्लॉकेज आती है तो 20 परसेंट पर जो ट्यूब ओर इजिनली 2 परसेंट की ब्लॉकेज कर रही थी कि वो अब operation के बार, उसकी speed, क्यों बढ़ गया, क्योंकि अब वो original नहीं रहा, हमारी body को जब तक original रखो तब तक अच्छी बात है, हमारे prime minister ने भी दो दो वाइपस कराई है, angioplasty पांच strength लगाई है, पर मैं जानता हूं, उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा, एक बार कर लिया, दुसरे बार कराई है, कब तक करा सकता आदमी, और मैं जानता हूं, बोड़ी में एक बार complication कराना, उनके लिए तो चलो, बहुत बड़ा team लगेगा, हर आदमी के लिए तनी बड़ी team, नहीं भी लग सकती है, और इतना बड़ा operation नहीं भी कर सकते हैं, ठीक से, प is this accuracy, you understand, this is the accuracy, इस picture को आपने देखा है, इसमें accuracy लिखा है, कितना accuracy है इसका मतलब, मैं आपको समझाता हूं, ये एक drum है, ये drum में में पानी भरना चाहता हूं, और इसमें 15 छेद है, आप बताएं कितनी छेद बंद करने से drum बरेगी, यादे, इसमें से कितने को कंट्रोल कर है, सारे को करना होगा, अचा मैं हार्ट के पेशिंट्स को क्या देखता हूं, उनको कुछ मालूम भी नहीं है इसके बारे में, वो क्या बोलते है, मेरा कोलेस्टरॉल कंट्रोल है, ट्राइगलिसएड जादा है, शुगर कंट्रोल है, बीपी जादा है, मैं बोला ऐसे नही यह शुगर, बीपी, कोलेस्टरोल, ट्राइगलिसएड आपसे कम नहीं हो रहा है, मैं दवाई देके कम कर देता हूं, पर स्मोकिंग आपको पुरही बंद करना होगा, खाने में तेल आपको बंद करना होगा, एक्सरसाइज आपको करना पड़ेगा, और वेट कम करना होग खाना पिन में फ्राइबर जादा डालना होगा, अच्या सब संबब्स अरगों के लिए? यह बढ़ फ्रॉ प्रप्लम है? या सिंपल सी बात है, इसको क्यों नहीं कर सकते हों, क्यों नहीं सिंग्रेट बंद कर सकते हैं, क्यों नहीं टेल ही? छोड़के आप अलग तरीके से खाना बना सकते हैं, so all these if you do there is no problem, never the less मैं जानता हूँ, एक और छोटा सा चीज आपको बताना चाहता हूँ, अभी एक और नहीं जो टेखनोलोजी आ गई है आदमी को मैं सोचता था, बिना काटे कुछ हो सके, यह हमारी cooking की class है, this is a cooking class, मैं heart care patients को training देता हूँ, this is my dietitian, teaching, cooking, zero oil cooking to the patient's wives, मैं heart care patients को yoga सिखाता हूँ, मैं बोलता हम कैसे भी करो, yoga करो आप, yoga करने की बहुत जरूरी है उसके साथ उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कितनी समान उठानी चाहिए, गाड़ी चलानी चाहिए, scooter चलाना चाहिए, office जाओ तो क्या precaution लो, दादर चड़ो तो क्या precaution लो, आगे कौन थी yoga करो, कब तक करो, कौन से medicines लो, कब तक लो, and for this, हाँ, मैं एक magazine भी निकालता हूँ, इसका नाम है South Times, ये magazine में हर महीने निकालता हूँ, दिल्ली से निकलती है, हिंदी और इंग्लीश में, अच्छा आपको एक form दिया गया है, क्या ऐसा देखे तो, have you got a form like this? ये form में अगर आप अपने नाम एड्रेस भिभर के देंगे, तो आपको ये magazine आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने, हिंदी में, इंग्लीश में दोनों में magazine है, और इसके साथ एक छोटा सा और question here रखा है, कि यहां पर अगर हम लोग ऐसा कोई camp करवाएं, so how many people will be interested to join such a camp, एक दिन का या दो दिन का ऐसा camp अगर हम करवाएं, तो कोई interested हो, तो please fill it up, मेरे को लोग बोलते हैं, इतनी सारी बाते हैं, अगर कैसे याद रखूंगा, मैंने बहुत मोटी मोटी किताब लिखे, आदमी बोलता है, सर छोटा सा कुछ दीजे ना कौपी, तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है, जिसका नाम है pocket guide, एक 30 रुपीज के किताब है, कोई दो घंटा बैट के पढ़ ले, तो जितनी बाते मैंने बताई है, सब इसमें लिख के रखा है, so this book I have brought over here, मेरे खाल से बाकी books तो मैं नहीं ला सकता हूं, क्योंकि hundreds of books तो मैं ये book लाया हूं, कोई को लगता है कि मैं पढ़ना चाहता हूं और कोई को पढ़ाना चाहता हूं, heart के patient को जरूर पढ़ाई है 30 रुपीज की gift होती है, you can give it to anybody and they will learn things from the book, तो ये बहुत जरूरी है मैं जानता हूं, मैं ये magazine पिछले 10 साल से रन करता हूं and it is gone all over the world मैं एक नहीं टेक्निक आपको इसी बहुत बताना चाहता हूं there is a new machine which has come, which can open the collaterals देखे, collaterals का क्या मतलब है, ये blockage है बाइपास सजरी में क्या करते है, नहीं टूब लगातेते है इसमें क्या करते है, जो heart की ये branch है और ये branch है इनको जोड़ देते हैं आपस में there are so many small tubes, जो इसको जोड़ जाए तो blood यहां से यहां से आने लगे ये जो छोटे छोटे tube है, ये मैंने बोला था sportsman चालू करके रखते हैं और sportsman चालू कर दिया तो क्या हो गया उसके पास दो supply हो गए, एक तो ये original है और एक side वाली भी है, इसको बनते है collateral, बैंक में आपने loan लेते वे देखा है कभी collaterals बोलते है collateral मतलब क्या, कि ये फेल हो जाए तो दूसरा कोई होना चाहिए तो ये collaterals भगवान ने हमें देखे रखा है original तो धा ही था, एक collaterals भी देखे रखा है अब ये फेल हो जाए तो ये चालू करना अच्छा ये अगर चालू हो जाए बीना operation के, तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता and this is a new machine, new technology which has come देखे हमारे medical science की technology, बीना काटे वाली technology है ये देखे, ये tubes हैं जिसमें कोई collaterals चालू नहीं है और ये है tubes के सारे collaterals चालू हो गए आपको समझा रहा है difference दोनों के अंदर ये जो छोटे-छोटे collaterals है, ये हमारे सब के पास है और एक machine से इसको या तो sports करके चालू कर सकते है या तो एक machine से चालू कर सकते है ये machine क्या करती है, सोचिए ये jackets लगा दिया हमने कफ में, थाई में, बटक्स में और सारे को एक साथ squeeze कर दो तो क्या होगा, इसकी blood कहा जाएगी बाडी में ही रहेगी, पर कहा जाएगी ये हाट के तरफ जाके हाट के ट्यूबस को धका देके प्रेशर देके इसको खोलेगी ये प्रेशर एक एक गंटे तक एक एक में इसको हाट किसंग सिंक्रोनाइज करके दिया जाता है Synchronize मतलब heart जब pump करे तो machine pump नहीं करता है जब heart pump करके relax करने लगे जब पूरे blood बापस आती है तो वो squeeze करके सारे blood को इससाथ बेजा जाता है And this goes on, ECG feed होती है computer को And this machine we have seen now without bypass surgery आदमी बोलता है मुझे immediate result चाहिए So without bypass this can work very well So इसको हम लोग बोलते है natural bypass Natural bypass समझने है भगवान ने already natural bypass हमें दे के रखी है Sportsman चालू करके रखा है तो आप heart के patient हो आप चालू करो आपके पूर लेटरल आ गई तो original नहीं भी होगा तो भी काम चल जाएगी और एक मैं जैसे ही एक और treatment आई है जिसको हम लोग गुनते है Bio chemical cleaning ये अभी बहुत अच्छी result आ सकती है कुछ chemical अंदर डाल के blood में उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे kitchen में आपने सुना नाली जाम हो जाए तो क्या करते हैं लोग कुछ chemical डालते हो अंदर से तो ये chemical की भी treatment आचकल चल रही है बट अभी भी इसका results हर आदमी में सेम नहीं आता है बट results are still there बहुत सरे ऐसे patient है जो 30-40% तक blockage इससे कम हो सकती है never delays मैं समझता हूँ मैंने बहुत सारा lecture आपको दे दिया है कोई ने मेरे को बोला था एक बार कि डॉक्टर साब कभी भी किसी को आदे घंटे से ज़्यादा lecture मत दिया कीजिए मैंने बोला क्यों बोला आपने school उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है मैंने बोला क्यों ऐसा बोल रहे हैं बोलता है आपने school college में देखा है कभी भी periods 40 minutes से ज़्यादा नहीं रखते हैं पांच मिनिट आने जाने का वेस्टेज गिन लो आदे घंटे ही चलेगा दिमाग मैं बोला पर मैंने देखा आप TV देखते हो तो दो तिन घंटा देखते हो एक साथ बोलता है नहीं वो interesting वो तो देखते है तो मैं जानता हूं आप हमारे साथ बैठे हैं दो घंटे के लिए और आपको जरूर इंट्रेस्टिंग लगा होगा मैं फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ ये हॉल को एरेंज जी लोग ने किया उनको स्री माफ़तलाल जी को जिन्नोंने आपके लिए ये लेक्चर कराया है और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो उनके लिए फिर से एक बार Anyway, मैं जानता हूँ, मैंने लेक्चर तो खतम किया है और मैं चाहता हूँ कि आपके पास अभी भी कोई questions जरूर होगी मैं camp भी करता हूँ और मेरी बंबई में जूहू में एक clinic भी है जहां पर हर वकर डॉक्टर है और ये मशीने वगरे भी है तो आपको अगर कभी कोई जरुरत पड़े तो आप हमारी किताबे जरूर पढ़िएगा और ये छोटी वाली चिताब भी पढ़िएगा अगर आपके पस कोई कुश्चिन्स हो के लिए माइक है है हमारे पस, so if you have questions, I would want you to ask the questions and I would like to answer the questions. You don't cover the effect of alcohol. Yes, very important thing. Alcohol. मैं आपको बता दू, alcohol हाट के लिए कभी अच्छी नहीं है. We don't recommend alcohol for the heart patient. क्यों? तो alcohol में glycerol होती है. और glycerol से triglyceride का रिस्ता होता है. Triglyceride, glycerol होता है उसमें भी. तो alcohol में aldehyde group है और glycerol में aldehyde group है. और यह दोनों इस दुसरे से exchange हो जाती है. जब भी कोई alcohol ले तो उसका triglyceride 40-50 तर बढ़ जाती है. तो alcohol कभी heart के लिए अच्छा है ही नहीं. पर alcohol से एक अच्छा ही होती है heart में, वह HDL बढ़ जाती है. तो heart के patients क्या चाते हैं? मैं बहुत है, HDL की बात करो, Triglyceride की बात करो. अरे मैं कैसे बात ना दुरूँ? एक चीज़ अच्छा ये खराब है ना, सब्सब्स का अच्छा है? अच्छा एलकोहॉल से nervous system खराब होती है. अच्छा ने सुनाएं, एक्सिडेंट करके लोगों को मार डाला लोगों ने? सुनाएं सर्? तो एलकोहॉल से पैसे भी खराब होती है। आपको मालूँ है क्या अच्छा एलकॉल से एडिक्शन होता है इस बात मालूँ है एडिक्शन मतलब क्या है जिसको एलकॉल पीने की आज़त पड़ जाए वो मार फिट करके भी अलकॉल पियेगा हर दीन पियेगा एक आदमी मेरे को बुला सर सब को ही नहीं होता है सा मैं तो कौन गैरंटी दे सकता है आप उसी एडिक्शन में नहीं जाओ अलकॉल में परिवार को बड़ा तेंशन रहता है वाइप सबसे ज्यादा दुखी होती है जब हजबन सराप पीता है तो वाइप सबसे ज्यादा दुखी होती है अच्छे तो अच्छा चीज सिखते हैं बच्चे भी बहुत दुखी होते हैं कि पापा को सिगरेट पीने देते हैं दो ही होता है बच्चा दो ही काम करता है या तो पापा के तरह पीना चालू करता है या तो पापा को जिन्दे की बार नफरत करता है क्योंकि उसको अलकॉल या तो पसंद हो जाएगा तो पीना च मैं बोले हूँ इसको पुछना कि अपने बेटे को और अपनी बीवी को पिलाना चालू किया हर दीन बोलता है नहीं मेरा बेटा पीएगा तो निकाल दूँ भर से अच्छा अपने बेटे को घर से निकाल दूगे पीने से और हमको आप बोल रहे हो पियो आपको क्या लगता है, लॉजिक बहुत अच्छी है कि खराब है कोई भी काडियोलोजिस्ट को यहाँ लगा के बोलने बोली है कि हाँ यह अलकॉल बहुत अच्छी चीज है, मैं अपने बच्छों को पिलाओंगा अपनी वाइब को पिलाऊंगा, तब तो मैं मान जाओं, कोई काडियोलोजिस तैयाड नहीं है, पर पेशेंट के लिए, घुज देना समझते हैं, घुज देना, ब्राइब करना समझते हैं, ब्राइब होने से बहुत काम हो जाता है, तो पेशेंट को ब्राइब देगे रखत कुछ फ्रीक्ट्रिक्ट्रिक्ट्रिक्ट लिए अच्छा है, तो पर एक आदमी मेरे को बोला सिर्फ गार्लिक खाँगा, मेरा ब्लॉक इस ठीक होगा कर नहीं, जितने खराब बाले आइटेमें सब बंद करने होगे, जितने अच्छी वाली सब चालू करनी होगी, तो ऐसा CT angiography बंबई में बहुत सारे जगे है, मेरे खाल से कम से कम 20 मशीने लग गई है, हम जहां करवाते हैं वो चित्रा करके हैं दादर में, तो यह CT angiography कर लिए आपको अगर address चाहिए, हमारी क्लिनी का address आपके पास है अलड़डी, तो यह CT angiography कर लिए आपको अगर address चाहिए, अगर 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 आप खाना पीना ठीक रखेंगे तो is good cholesterol anyway is related to fat also I mean it is coming from fat plus protein Hare Krishna Prabhuji this is Dr. Anuj here I have done lot of your patients I have done echoes of those patients at Chitra Scan and let me tell you I am a cardiologist and I really loved your lecture it's an amazing talk that you give and I pray that we do something together with all the malpractice I am very much aware of what is going on and